Hey guys, my name is Gaurav Chaudhry and you are watching Mr. Gaurav तो दोस्ते इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको UPSC की काउंसलिंग में अगर आपको चॉइस फिलिंग करना है तो उसका सही तरीका क्या है तो आपको अगर यह जानना है कि UPSC में काउंसलिंग फिलिंग का सही तरीका क्या है चॉइस फिलिंग का सही तरीका क्या है आपको किस तरीके से अपनी चॉइस फिलिंग करनी है किस तरीके से आपको कॉलेज सेलेक्ट करना है तो इस वीडियो को एंड सक ज़रूर देखना और यह यार बहुत ही जादे important videos हैं अगर आप इस वीडियो को पूरा देखोगे तो आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा कि आपको choice feeling कैसे करनी है और साथ में मैं इस वीडियो में ऐसा भी बताऊंगा आपको एक list पूरी दूँगा इस list को आप अगर अपने copy पे note down कर ले और उस list के according यह आप अपना college select करें उसी list के according आप अगर choice feeling करें तो आपके लिए बहुत ही जादा benefit हो सकता है और आपको सबसे अच्छा government college या फिर सबसे number one का government college भी मिल सकता है तो प्लीज आप इस वीडियो का एंड सक जरूर दीखना यह वीडियो बहुत जादे interesting है तो चलिए वीडियो को शुरू करते है तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपको एक बात मैं बता दूँ कि अगर आपने अपको एक हमारी चैनल को शुरू करते हैं पहले यार बहुत सारे बच्चे च्वाइस रॉंग कर देते हैं रॉंग करने का मतलब क्या वह गलत website पे जाके च्वाइस नहीं यह नहीं कह रहा हूं मैं मैं यह कहने का मतलब मेरा यह है कि आप college को सही order में भढ़ने पाते हैं यह order में आप college को choice नहीं कर पाते हैं आप बच्चे की rank अगर ज्याजा होती है तो वह सुचता है यार मेरे को अच्छी college तो मिलेगी नहीं तो मैं बेकार बेकार college ही भढ़ देता हूं लेकिन यार आपको ऐसा नहीं करना है अगर आपका interest है कि मैं computer science लेना चाह रहा हूं या mechanical लेना चाह रहा हूं या easy लेना चाह रहा हूं या other branch लेना चाह रहा तो आपको उसी की according filling करनी है लेकिन आपको किस की according करनी है मैं बतारू पहले आपको सबसे आपकी rank भलाई कितनी भी हो आपको पहले IET लखनो जो की UPTU का number one college है उसको डालना है तो आपको जो भी सबसे पहले आपको जो interesting college आपको लगता है यह जिसमें आपका सपना है कि हाँ मैं इस college में जाओं या फिर आपका जो interesting branch है कि मैं इस branch को लेना चाहरा हूं तो आप पहले तो उसी को fill करें अगर आप चाहरे है कि मेरे को किस order में जानना है अगर आप जानना चाहते हैं कि आपको किस order में भढ़ना चाहिए तो वीडियो के end तक ज़रूर देखना आपको वीडियो के end में एक अच्छी खासे list मिलेगी आप उस list के according के अपना college भढ़ सकते हैं तो चलिए मैं आपको बताता हूं तो पहले बात तो यह कि आपको यार कोई भी ऐसा fix नहीं है कि आप मतलब 10 college ही select कर सकते हो या 12 college ही select कर सकते हो आप जितने चाहो उतने college select कर सकते हो तो इसलिए इसका यार फाइदा उठाओ बच्च ज्यादा ज्यादा आपको college फिल करना चाहिए कि आपको कोई option ही ना ऐसा बचे कि आपको college डेफिनेटली मिली ही जाए तो आपको करना किया है कि आपको जाके बढ़ियां से अपनी counseling करानी है ठीक है और choice feeling जो है बहुत ही शांदार तरीके से आपको करनी है counseling start हो चुकि आप BR की और BTEC की दोनों की counseling करा सकते हैं तो आपको कुछ नहीं करना आप मैं आपको बताओंगा कि आपको किस तरीके से आपको counseling करानी है तो आपको अपनी priority किस तरीके से रखनी है तो आप प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में गंटे वाले वेल आकन को भी प्रेस कर लीजिए मैं इसी interesting videos रिलाता रहता हूं तो चलिए आपको बताता हूं कि आपको अपनी choice filling किस order में करनी है तो आप ध्यान से देख लीजिए इस order को और आप चाहे तो इसको वीडियो को पहुच करके note भी कर सकते है या फिर आप इसका screenshot ले सकते है या इसकी आप इसको ध्यान से देख लीजिए यह आपको इसी order में अपनी choice filling करनी है यह सबसे best order है यह आपको अगर मौका मिले तो आप प्लीज इसे note कर लीजिए मैं आपको इतना ही बार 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 बोल रहा हूं प्लीज आप मतलब इसमें जितने भी college का नाम लिखा गया है आप इ झाल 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 आपने पूरा वीडियो अच्छे से देख लिया है और अगर आपको कोई भी डाउट है या फिर आपको कोई भी क्वेरी है इससे डिलेटिव तो आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हैं मैं आपका रिपलाई जरूर दूगा आपको रिपलाई जरूर दूगा यार आप झाल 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